गर्मा गर्म जलेबियाँ तो हर किसी को बहुत पसंद आती हैं। मार्केट से तो हम लोग हमेशा लाकर खाते हैं, बट कभी घर में ट्राई करी हैं? बहुत ही टेस्टी बनती हैं, एकदम कुरकुरी एंड लाजवाब। तो आज मैं आपको ये ये कुरकुरी गर्मा गर्म जलेबियों की recipe देने वाली हूँ और ये जो रबड़ी मैं यहाँ पर इसके ऊपर पोर कर रही हूँ, इसकी recipe मैंने रिसेंटली शेयर करी है, आप चाहें तो उसको चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
Hello everyone, welcome back to Richa's Manor.
तो जलेबी बनाने के लिए सबसे पहले इसकी चाशनी तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक कप भरकर चीनी ले ली है और आधा कप इसमें पानी डाल लिया है और अब गैस को ऑन कर दिया है। तो इसको मैं कढ़ाई में बना रही हूँ। ये जैसे बॉयल आना शुरू होता है, इसके अंदर हम इलायची का पाउडर डाल देंगे एक चौथाई चम्मच और फिर इसको उबालेंगे। यहाँ पर हमें चाशनी का कोई तार नहीं बनाना है। जैसे ही चाशनी ऐसी चिपचिपी सी और थोड़ी सी गाढ़ी सी होने लग जाती है और आपको लगे बस एक तार इसका बनने ही वाला है, वैसे ही हम इसको बंद कर देंगे और इसके बाद नहीं पकाएंगे। इसके अंदर हम एक और काम करेंगे कि कई बार चाशनी रखने पर क्रिस्टलाइज हो जाती है, तो वो ना हो इसके लिए हम यहाँ पर इसमें कुछ बूंदें नींबू की ऐड कर देंगे, जिससे कि ये चाशनी यहीं पर रुक जाएगी, इससे ज़्यादा गाढ़ी नहीं होने पाएगी। तो चाशनी हमारी रेडी हो चुकी है और अब चलते हैं मेन चीज़ की तरफ, जो कि है जलेबी। तो जलेबी के लिए मैंने तीन चौथाई कप यहाँ पर मैदा ले लिया है और इसमें मैं ऐड करूँगी दो बड़े चम्मच बेसन। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे चौथाई छोटा चम्मच नमक और दो तीन चुटकी बेकिंग सोडा। ये बेकिंग सोडा है, पाउडर नहीं है। इससे जो जलेबी है वो क्रिस्पी भी होएगी और थोड़ी सी फूली हुई सी भी बनेगी। इसके बाद इसमें मैं ऑरेंज फूड कलर ऐड कर रही हूँ आधी चुटकी के करीब, बट ये पूरी तरीके से ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें, या आपकी आपकी मर्ज़ी है, आप डालना चाहते हैं कि नहीं डालना चाहते हैं। इसके बाद मैं यहाँ पर थोड़ा थोड़ा सा पानी ऐड करते हुए इसका एक गाढ़ा सा घोल तैयार कर लूँगी। बहुत ही आसान recipe है, बहुत ही सिंपल है। मैं इसको बहुत बार ट्राई कर चुकी हूँ, आप पहली बार में ही इसको परफेक्टली बना पाओगे जैसे मैं बता रही हूँ, इस हिसाब से अगर आप चलते हो तो। तो यहाँ पर मैंने गाढ़ा सा इसका घोल तैयार कर लिया है और इसमें अब एक बड़ा चम्मच हम नींबू का रस ऐड करेंगे। तो नींबू का रस ऐड करने से क्या होता है कि एकदम मिठास नहीं आती है, जो ये जलेबी है थोड़ी सी क्रिस्पी भी बनती है और इसमें एक जो मार्केट की जैसी जलेबी में खट्टा मीठा सा टेस्ट होता है ना, वो आता है, क्योंकि हम इसको इंस्टेंट बना रहे हैं। वैसे तो जलेबी जो बनती है वो थोड़ी देर फर्मेंट की जाती है, मतलब कि जो उसका बैटर होता है वो फर्मेंट किया जाता है, इससे कि इससे उसमें खट्टापन आता है। बट चूँकि instent jalebi बना रहे हैं तो इसलिए हम यहाँ पर नींबू का रस ऐड कर रहे हैं, इससे ये कुरकुरी भी होएगी और इसमें एक खटास भी आएगी। अब मैंने यहाँ पर देसी घी रख दिया है एक फ्लैट सा जो फ्राइंग पैन होता है उसमें। फ्लैट ही बर्तन में आपको इसको बनाना है जलेबी को, वरना जलेबी जब आप इसमें डालोगे तो वो फैलने लगती, फिर आप उसको अच्छे से बना नहीं पाओगे। अब यहाँ पर मैंने जो प्लास्टिक का बैग अभी आपको शो किया था वो मैंने एक नॉर्मल सब ले लिया है जिसमें दालें वगैरह आती हैं और उसमें मैं ये सारा बैटर पोर कर रही हूँ।
सारा बैटर भरने के बाद इसको हम ऊपर से जो है अच्छे से एक रबर बैंड की हेल्प से बांध लेंगे, जिससे कि ये ऊपर की तरफ से ना निकले बैटर। और एक कोने में इसके एक छोटा सा कट लगा लेंगे। ये ध्यान रखिएगा कि ये कट ज़्यादा बड़ा मत लगाइएगा, क्योंकि जब हम इसको जो है बनाते हैं जलेबी को तो ये अपने आप से जितना पतला है उससे डबल साइज़ की हो जाती है, तो बहुत ज़्यादा मोटा पहले मत कीजिएगा। अब यहाँ पर घी हमारा गर्म हो चुका है और इसके अंदर हम जलेबियाँ बनाना शुरू करते हैं। तो जैसे मैंने बताया था कि आप कोई भी फ्लैट बर्तन लीजिएगा जिससे कि आप इसको आराम से बना सकते हो, क्योंकि अगर आप कोई कढ़ाई वगैरह गहरा बर्तन ले लोगे तो जैसे ही आप पहला जो है चक्कर इसका घुमाओगे वैसे ही गोल गोल घूमने लग जाती, फिर आप इस तरीके से लंबी एक साथ में जलेबियाँ नहीं बना पाओगे। तो यहाँ पर इनको मैंने अलट पलट कर अच्छे से सेक लिया है, इस तरीके से क्रिस्पी हो जाने तक और कलर चेंज हो जाने तक हमें इसको फ्राई करना है। और इसके बाद जो हमने चाशनी बनाकर रखी थी वो अगर आपकी ठंडी हो गई है तो पहले थोड़ी सी गर्म कर लीजिएगा, उसके बाद उसमें हमें इन जो है जलेबियों को ऐड कर देना है। तो यहाँ पर मैंने चाशनी को थोड़ा सा गर्म कर लिया था, उसके बाद मैंने इन जलेबियों को ऐड कर दिया है और बहुत ही कुरकुरी सी बनकर तैयार होती हैं जलेबियाँ। तो बस इसको हमें तीन से चार मिनट या पाँच मिनट के करीब इसी चाशनी में छोड़ देना है और उसके बाद से हम जलेबियों को चाशनी से बाहर निकाल कर रख लेंगे। तो पूरी आप इसी तरीके से जलेबियाँ बना सकते हो। अगर आपको लगता है कि चाशनी कम है तो आप एक के बजाय दो जो है कप चीनी का ले सकते हो और एक कप उसमें पानी डाल के चाशनी को बना सकते हो, जिससे कि थोड़ी एक्स्ट्रा हो जाती है। ये फिर आप बाद में भी काम ले सकते हो उसको। तो यहाँ पर मैंने सारी जलेबियाँ बनाकर तैयार कर ली हैं और अब इसको मैं सर्व करूँगी। तो एक प्लेट में मैं सर्व करूँगी प्लेन जलेबियाँ और एक प्लेट में मैं सर्व करूँगी जलेबी के ऊपर रबड़ी डालकर। तो यहाँ पर इसको और सुंदर दिखाने के लिए यहाँ पर मैं कुछ इस पर केसर के धागे भी ऐड कर रही हूँ, जिससे कि इसका थोड़ा सा लुक रिच सा हो जाता है। किसी के सामने अगर आप सर्व कर रहे हो तो बहुत अच्छी लगती है इस तरीके से केसर के धागे पड़े हुए। बट ये पूरी तरीके से ऑप्शनल है, आप नॉर्मली भी खा सकते हो। और ये बढ़िया इंस्टेंट ठंडी ठंडी रबड़ी है जो बिल्कुल पाँच मिनट में बनकर तैयार हुई है बहुत आसानी से। इसकी recipe जैसे मैंने कहा, मैंने अभी इसके पहले ही अपने चैनल पर पोस्ट करी है, तो अगर आप देखना चाहते हो तो उसको भी ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। यहाँ पर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एंड आई बटन पर भी उसका लिंक प्रोवाइड करवा दूँगी, आप चाहें तो उसे देख सकते हैं। अगर आपको ये recipe पसंद आती है तो इसको आप लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हो तो इसको सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा, जिससे मेरे आने वाले सारे वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिलेगी एंड ये बिल्कुल फ्री है। Thank you so much for watching.